असलम को गाइज वेलकम बैक माई निव लोग तो आप सब को देख रहे हैं यह क्या है मैं आपको इसकी पूरी स्टोरी बताते हूं अपने पूरी एंड तक इसको देखते हैं कोई लोग कैसे होते हैं जल्दी जल्दी बका देते हैं आप पकाया मत करें ठीक है आप इसको इसको देखें मैं भी बूर्ट सैड हो रही थी यह देखें इस वार बजार कैसे जला है एक शौप को आग लगे जलते जलते तो सारी शौप को आग लग गई होंगी ना यह तो मुझे भी बता है आप सब को कि पता होगा ना अल्ला का शुकर को ऐसा जानी नुक्सान नहीं हुआ इस दिन ना जब आग लगी ना तो वो बजार बनता मैं बहुता हुआ मुझे कैसे पता चला है ऐसे मैं टिक्टक देखें तो इतवार बजार में आग लग गई हो पर लिखा हुआ था ना वह तो सारी वीडियो में लिखा हुआ ठीक है फिर मैंने सोचे मैं भी अपन दिल से पैसे कमाई होंगे ना फिर बचारों की देखें सारी शूर चल गए हैं कुछ कुछ बच्चे होंगे यह नहीं पताब कोई बच्चे होंगे या कोई बच्चे नहीं होंगे देखें इतना नुकसान हुआ है एक शौप को आग लगी तो सारी शौप को आग लगी तो मेरा तो दिल बहुत धगदग कर रहा था मेरा दिल उदास उदास हो रहा था आपका भी दिल उदास उदास हो रहा होगा ना दिखेंगि हो पे पिपर ये क्पम झा गबागते हैं कि तूंदी धिली है इस साइट तो सारी दुकांग जल गए है जिस साइट पे आग नीव लग Republic पूर को आग साथे प्रग लगिए अब बचारों को क्या उनोंने तो बंदी की होगी ना फिर इनों ने देखे मुचारों ने अपने बिचा के कपड़ा उनों अपने नीचे शूर रख लगे हैं मैंने अभनी सारी स्कूल के चीज़े भो पैंसील सांjskे ले ले रह ले थी वाववन डालार जब गाये थे हैंук में लेती है अब से भूख भुजो फोलोग भी भूल जाते हैं तो मैं बनाउं या ना बनाई हु हूँ मेरे ना मैं विलोग बनाने का बहुत दिल भी कहते है तीके मैं आपको एक बात बताती हूं मुझे कोई लोग फोलो भी नहीं करते है और मुझे करती भी नहीं है अब देखें अगर आप मुझे फोलो करेंगे ना तब मैं आपको अच्छी जगह पर जाओके ज्यादा करेंगे तो आप लोगों भी देगा अगले व्लाग में मुलाइक कात होगी मेरे प्यारे दोस्तों